Hello guys, my name is Shibu Mishra. आज की इस वीडियो में हम सब रिव्यू करने वाले हैं वेस्ट बंगाल के one of the best private engineering college को, जो कि है iem kolkata। अगर इसके फुल फॉर्म का बात करें तो वो है institute of engineering and management. अगर बात करें इस कॉलेज में बेसिकली आपको इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट से रिलेटेड कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। एंड ये जो कॉलेज है iem kolkata, ये अफिलिएटेड है Maulana Abul Kalam Azad university of technology से, या कह सकते हो मकाउट से ये कॉलेज जो है अफिलिएटेड है। इस कॉलेज के बारे में आज के इस वीडियो में हम सब बिल्कुल डिटेल्स में बात करेंगे, ताकि अगर कोई बच्चा इस कॉलेज में Admission लेने के लिए सोच रहा है तो उसको सारी डिटेल्स इस वीडियो में यहाँ पे मिल जाएगी, जिसमें हम हर एक पॉइंट्स को यहाँ पे कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम सब बात कर लेते हैं इस कॉलेज के ओवरव्यू के बारे में। Then ये कॉलेज इस्टेब्लिश्ड हुआ था 1989 में। एंड लोकेशन की बात करें तो कोलकाता वेस्ट बंगाल में ये कॉलेज सिचुएटेड है। अगर लोकेशन की बात देखी जाए तो ये कॉलेज जो है सॉल्ट लेक के आसपास यहाँ पे सिचुएटेड है। मीन्स आपको प्राइम लोकेशन पे यहाँ पे कॉलेज देखने को मिल जाएगा। मेन सिटी में आपको ये कॉलेज देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पे काफ़ी लोकेशन के भी बेनिफिट्स मिल जाते हैं। अगर इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो ये एक टाइप का प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। एंड कैंपस एरिया अगर देखें तो 9 एकर्स का आपको उतना बड़ा कैंपस तो नहीं मिलता, बट एक decent campus with decent infrastructure आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं कनेक्टिविटी को लेके कि आप इस कॉलेज तक कैसे पहुँच सकते हैं। सो ये कॉलेज जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 12 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। इसके अलावा सिलदिया रेलवे स्टेशन से ये 9.5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। And Howrah junction railway station से ये 11.5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। मीन्स ऐसा नहीं है कि कॉलेज काफ़ी ज़्यादा दूर है या सिटी से बिल्कुल बाहर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप एयरपोर्ट से या स्टेशन से ईजिली यहाँ पे बस या कैब के थ्रू ईजिली यहाँ पे पहुँच सकते हैं। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं कुछ Rankings को लेके जो इस कॉलेज को मिली हुई है। सबसे पहले अगर हम सब बात करें N I R F overall ranking का, then इसको 151 से लेकर 200 के बीच में इसको रैंकिंग यहाँ पे दिया गया है, जो कि 2021 की रैंकिंग है। इसके अलावा अगर हम बात करें N I R F engineering में, then इसको 151 से लेके 200 के बीच में यहाँ पे रैंकिंग दिया गया है, जो कि 2023 का है। एंड वहीं बात करें N I R F innovation ranking को लेके, then इसको 151 से लेके 300 के बीच में इसको रैंकिंग दिया गया है, जो कि 2023 का ही है। इसके अलावा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट में हम सब बात करते हैं मोड ऑफ Admission को लेके कि अगर आपको iem kolkata में Admission लेना है then आप किस तरीके से यहाँ पे Admission ले सकते हो, उसके ऊपर हम सब बात कर लेते हैं। जनरली अगर देखा जाए तो आप iem kolkata में चार तरीकों से यहाँ पे Admission ले सकते हो। सबसे पहले WBJEE के थ्रू, मीन्स WBJEE जो है वो वेस्ट बंगाल का स्टेट लेवल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, जिसके थ्रू आप इस कॉलेज में ईजिली Admission ले सकते हो। सबसे पहले आपको WBJEE का पेपर में बैठना होगा, उसके बाद आपको WBJEE counselling के थ्रू आपको यहाँ पे Admission मिल जाएगा। इसके अलावा मान लो अगर आपने WBJEE का पेपर नहीं दिया है एंड jee mains दे रखा है, तो भी आप jee mains के बेसिस पे भी आप यहाँ पे Admissions ले सकते हो। लेकिन jee mains exam देने के बाद भी आपको WBJEE counselling में ही पार्टिसिपेट यहाँ पे करना पड़ेगा। इसके अलावा इस कॉलेज का खुद का एंट्रेंस एग्जामिनेशंस भी होता है IEMJEE करके, उसमें आपको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा एंड उसके बेसिस पे भी आपका यहाँ पे एडमिशन्स हो जाता है। तो ये तीन बात रहा है, यहाँ पे तीन एंट्रेंस एग्जाम आपको क्लियर करने पड़ेंगे, तीनों में से कोई एक भी, देन उसके बाद आप इस कॉलेज में एडमिशन यहाँ पे ले लोगे। लेकिन मान लीजिए अगर आपका WBJEE में या JEE mains में उतना अच्छा रैंक नहीं आ रहा ताकि आप यहाँ पे एडमिशन्स ले पाओ, देन इस कॉलेज में Direct Admission का भी यहाँ पे ऑप्शन है, वो भी थ्रू मैनेजमेंट कोटा। मीन्स यहाँ पे बहुत सारी ऐसे सीट्स रहती हैं जो कि मैनेजमेंट कोटा के लिए यहाँ पे रिजर्व की गई रहती है, जहाँ पे आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना है, आपका वहाँ पर Direct Admission हो जाएगा। अगर कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड है यहाँ पे एडमिशन्स लेने के लिए, देन आपको यहाँ पे स्क्रीन पे एक नंबर शो हो रहा होगा, या मैं ये नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। आपको डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म देखने को मिलेगा, आपको उसको फिलअप करना है। उसके बाद जो टीम है आपसे वहाँ पे कॉन्टैक्ट करेगा एंड ये आप डायरेक्ट नंबर पे भी कॉल करके सारी जानकारी आप ले सकते हो कि इस कॉलेज में कैसे एडमिशन्स ले, एडमिशन का क्या प्रोसीजर है, या किसी और कॉलेज में अगर आपको एडमिशन्स लेना है एंड कोई भी क्वेरी आपको आ रहा है, देन आप इस नंबर पर कॉल करके अपनी सारी क्वेरी को आप वहाँ पर सॉल्व कर सकते हो। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं कोर्स ऑफर्ड को लेके कि IEM kolkata में आपको कौन-कौन से कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया, IEM kolkata में बेसिकली आपको यहाँ पे इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट से रिलेटेड कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि बीटेक, MBA, BCA, इसके अलावा BBA, ये कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जो कि आपको इस कॉलेज में देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं मेनली बीटेक के ऊपर हम सब बात करेंगे कि अगर आप बीटेक कोर्स लेते हो तो आपको कौन कौन से ब्रांचेज यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। सबसे पहले अगर हम सब बात करें तो आपको यहाँ पे CSE computer science and engineering देखने को मिल जाता है एंड साथ ही साथ कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के काफ़ी सारे आपको स्पेशलाइजेशंस भी देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे electrical and electronics engineering branch भी देखने को मिल जाता है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जिसको हम सब ECE भी कहते हैं, इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये सारे ही ब्रांचेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे बीटेक कोर्सेज में। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं Cutoff को लेके कि मान लो अगर कोई बच्चा WBJEE का पेपर दे के इस कॉलेज में एडमिशन्स लेना चाहता है, देन उसको कितने यहाँ पे मिनिमम रैंक रहना चाहिए ताकि आपका यहाँ पे एडमिशन्स हो जाए, उसके ऊपर हम सब बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने Cutoff का लिस्ट यहाँ पे निकाला हुआ है एंड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं मॉपअप राउंड के बारे में। मीन्स यहाँ पे एडमिशन्स लेने के लिए दो राउंड करवाए जाते हैं, राउंड वन एंड राउंड टू। उसके बाद भी अगर कुछ सीटें बच जाती हैं देन उसके लिए एक मॉपअप राउंड करवाया जाता है, जो कि आप मान सकते हो एक ऐसा लास्ट रैंक है जहाँ तक आपका यहाँ पे एडमिशन्स हो जाएगा। तो हम यही मॉपअप राउंड का Cutoff देखने वाले हैं जो कि WBJEE exam का है एंड जनरल कैटेगरी के हम सब यहाँ पे Cutoff देखने वाले हैं। अगर कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के Cutoff का बात करें तो लास्ट यहाँ पे जो एडमिशन क्लोज हुआ था वो हुआ था 6398 रैंक पे। इसके अलावा अगर आईटी ब्रांच का बात करें 11,664 रैंक पे आपका यहाँ पे एडमिशन क्लोज हुआ था आईटी ब्रांच पे। यहाँ पे मैं आपको और भी Cutoff शो कर दूंगा CSE के अलग अलग स्पेशलाइजेशंस के कि किस रैंक पे यहाँ पे एडमिशन क्लोज हुआ था, आप उसको पॉज करके यहाँ पे देख सकते हो।
इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं इस कॉलेज के Fees स्ट्रक्चर के बारे में कि आपसे कितना Fees यहाँ पे चार्ज किया जाता है। अगर ट्यूशन Fees का बात करें तो आपसे पर semester eighty five thousand rupees as a tuition fees यहाँ पे लिया जाएगा। इसके अलावा Admission के समय आपसे वन टाइम फ़ी एक लिया जाता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। इसके अलावा अगर हॉस्टल एंड मेस चार्ज का बात करें तो आपसे वन लाख पर ईयर यहाँ पे लिया जाएगा हॉस्टल एंड मेस चार्ज का, जिसके साथ आपको दस हज़ार का वन टाइम Fees भी यहाँ पे देना पड़ेगा। तो अगर हम सब ओवरऑल देखें कि चार साल अगर आप यहाँ पे बीटेक करते हो चार साल का, देन आपका कितना Fees यहाँ पे लग जाएगा। सो अगर आप हॉस्टल मेस या ट्यूशन Fees सारी चीज़ें मिला लो, देन आपका ग्यारह से बारह लाख रुपए यहाँ पे लगने वाला है पूरे बीटेक कोर्सेज़ के लिए। इसके अलावा अगर हम सब बात करें scholarships को लेके कि क्या आपको इस कॉलेज में स्कॉलरशिप देखने को मिल जाता है, देन इस कॉलेज में आपको दो टाइप की स्कॉलरशिप देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया, इस कॉलेज में एडमिशन्स लेने के लिए इस कॉलेज का खुद का एंट्रेंस एग्जामिनेशंस भी होता है, जिसको हम सब IEmjee के नाम से जानते हैं। सो अगर कोई भी बच्चा IEmjee में अपेयर होता है देन उस बेसिस पे उसको यहाँ पे कुछ स्कॉलरशिप दिया जाएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, अगर आप IEmjee का पेपर देते हो एंड उसमें जो आपका एग्रीगेट स्कोर है वो सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा है, तब आपको यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप देखने को मिल जाएगा। अब बच्चों को डाउट ये होगा कि ये स्कॉलरशिप किस चीज़ में मिलता है, तो बस आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर का जो ट्यूशन Fees रहेगा, जो कि मैंने बताया एटी फाइव थाउजेंड लगता है, उसमें आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप देखने को मिल जाएगा। एंड बिल्कुल भी डाउट में ना रहें कि आपको हॉस्टल एंड मेस में भी स्कॉलरशिप मिलेगा, सिर्फ आपको ट्यूशन Fees में यहाँ पे स्कॉलरशिप मिलने वाला है। ये तो हो गया पहला स्कॉलरशिप। इसके अलावा आपके टेंथ एंड ट्वेल्थ के रिजल्ट के बेसिस पे भी आपको इस कॉलेज में स्कॉलरशिप देखने को मिल जाता है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में अगर आपके नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा स्कोर वहाँ पे बन रहे हैं एग्रीगेट स्कोर, तब आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक का स्कॉलरशिप देखने को मिल जाता है। मीन्स आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर का Fees लगने वाला था वो हंड्रेड परसेंट वहाँ पे माफ़ कर दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ में नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा हैं तब आपको यहाँ पे फिफ्टी परसेंट का स्कॉलरशिप देखने को मिलेगा। एंड अगर आपको टेंथ या ट्वेल्थ में एटी फाइव परसेंट से ज़्यादा है तब आपको यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ बेसिक स्कॉलरशिप हैं जो कि इस कॉलेज में यहाँ पे ऑफर्ड आपको किए जाते हैं। इसके अलावा अब हम सब बात कर लेते हैं इस वीडियो के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट का, जो कि किसी भी कॉलेज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये रहता है कि उस कॉलेज का Placements कैसा है। तो अगर इस कॉलेज के highest Package का बात करें तो वो है थर्टी टू एल पी ए का, जो कि एट स्टूडेंट्स को दिया गया था बाई अमेजॉन। मीन्स अमेजॉन के द्वारा आठ स्टूडेंट्स को ये ऑफर्ड यहाँ पे दिया गया था। तो इस चीज़ से आप ये तो समझ सकते हो कि इस कॉलेज में कंपनीज काफ़ी आपको अच्छी देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। अगर इस कॉलेज के Average Package का बात करें तो वो सिक्स टू सेवन लाख के बीच में यहाँ पे वेरी करता है, जो कि इसका Average Package है। एंड अगर मीडियन पैकेज का बात करें तो वो है फोर पॉइंट एट एल पी ए का, जो कि मैंने एन आई आर एफ डाटा से यहाँ पे निकाला है कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो इस कॉलेज का मीडियन पैकेज था वो था फोर पॉइंट एट एल।
LPA का, जो कि एक डिसेंट पैकेज है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जिनकी Fees जो है 15 लाख है, 20 लाख है एंड उनका Average Package आपको 4 से 5 लाख देखने को मिलता है। लेकिन इस कॉलेज में आपको मीडियन पैकेज 4.8 LPA का, मीन्स अराउंड आपको 5 लाख तक का मीडियन पैकेज देखने को मिलता है। तो उस कारण से इस कॉलेज का जो Average Package है वो 6 टू 7 लाख के बीच में वेरी करता है। एंड अगर CSE के Average Package का बात करें तो आपका 7 से 8 लाख के बीच में भी यहाँ पे वेरी कर सकता है। इसके अलावा बात करें इस कॉलेज में जो मैनेजमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया इस कॉलेज में मैनेजमेंट के भी कोर्सेज यहाँ पे ऑफर्ड किए जाते हैं। एंड अगर बात करें मैनेजमेंट कोर्स के Placements की तो वो काफ़ी टॉप नॉच यहाँ पे जाते हैं कि आप कह सकते हो कि इंजीनियरिंग से भी अच्छा इस कॉलेज में मैनेजमेंट के पैकेजेस यहाँ पे जाते हैं। अगर हम सब मैनेजमेंट का मीडियन पैकेज का बात करें तो अराउंड 15 लाख के करीब में यहाँ पे मीडियन पैकेज गया हुआ है मैनेजमेंट वाले कोर्सेज़ का। वो भी मैं आपको अकॉर्डिंग टू NIRF data के थ्रू आपको बता रहा हूँ कि मीडियन पैकेज 15 लाख तक का है। एंड अगर मैनेजमेंट में highest Package का बात करें तो वो 72 LPA तक गया हुआ है। मीन्स इस कॉलेज में अगर आप इंजीनियरिंग कोर्स में Admission लेते हो या मैनेजमेंट कोर्स में Admission लेते हो, दोनों में ही आपको डिसेंट Placements देखने को मिल जाएंगी। एंड अगर आप भी सोच रहे हो इस कॉलेज में Admission लेने का, वो भी Direct Admission लेने का, तो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैंने गूगल फॉर्म दिया, आप उसको फिल कर सकते हो एंड वहाँ पे आपकी सारी क्वेरीज को सॉल्व कर दिया जाएगा कि कैसे आप इसमें Direct Admission ले सकते हो। इसके अलावा अगर हम सब बात करें कि क्या इस कॉलेज में आपकी इंटर्नशिप लगेगी, तो यहाँ पे सीधा सीधा ऐसा बताया गया है कि आपका मिनिमम जो भी आप कोर्स करते हो उसमें आपको 3 तो इंटर्नशिप यहाँ पे कॉलेज की तरफ से लगवाया ही जाता है कि मीन्स आपको यहाँ पे इंटर्नशिप की भी अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल जाएंगी बीटेक कोर्सेज में या कह लो अदर कोर्सेज में। इसके अलावा अगर हम सब बात करें टॉप रिक्रूटर्स का कि इस कॉलेज में कौन कौन से रिक्रूटर्स यहाँ पे आते हैं रिक्रूट करने के लिए, तो उसमें आपका अमेजॉन है, इन्फोसिस है, TCS है, कॉग्निजेंट है, विप्रो, ओरेकल, इसके अलावा PwC, इसके अलावा NRI फिनटेक, कैपजेमिनी, ऐसे बहुत सारे टॉप रिक्रूटर्स इस कॉलेज में आते हैं यहाँ पे रिक्रूट करने के लिए। अब हम सब बात कर लेते हैं कि जिस कॉलेज में आप 4 साल यहाँ पे पढ़ने जा रहे हो उसके कैंपस में आपको कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लैब्स की फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं। अगर बात करें तो IEM kolkata में 52 से भी ज़्यादा लैब्स आपको देखने को मिल जाते हैं। जितने भी ब्रांच होते हैं ब्रांच वाइज आपको अलग-अलग लैब्स देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि अगर लैब्स की बात करें तो आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग के अलग लैब्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा ड्रोन टेक, AR VR, इसके अलावा कंप्यूटर विजन, डाटा साइंस, इनके अलग-अलग आपको लैब्स देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं हम सब लाइब्रेरी को लेके, तो अगर लाइब्रेरी का बात करें तो हर एक डिपार्टमेंट का अपना खुद का लाइब्रेरी है। इसके अलावा जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वो छोटे-छोटे लाइब्रेरी के अलावा आपको एक सेंट्रल लाइब्रेरी भी देखने को मिल जाता है, जिसमें 8 लाख से ज़्यादा आपको बुक्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आप अपने जाके सब्जेक्ट से रिलेटेड, कोर्स से रिलेटेड सारे बुक्स आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे, जिसको आप जाके वहाँ पे पढ़ सकते हो। इसके अलावा अगर हम सब बात करें तो IEM kolkata के अगर क्लासरूम्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको बहुत बढ़िया क्लासरूम्स देखने को मिल जाएंगे। 60 कैपेसिटी स्टूडेंट्स की रहती है, वहाँ पे 60 बच्चे मतलब बैठ सकते हैं। एंड सारे ही क्लासरूम्स में आपको वाईफाई फैसिलिटी, इसके अलावा प्रोजेक्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, इसके अलावा लैन कनेक्टिविटी, ये सारी ही सुविधाओं को वहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा आपको iem kolkata में बॉयज़ के लिए एंड गर्ल्स के लिए अलग अलग हॉस्टल्स देखने को मिल जाएंगे एंड हॉस्टल्स में ही आपको मेस फैसिलिटी भी वहाँ पे दिया जाता है। इसके अलावा अगर हम सब बात करें, किसी भी बच्चे को अगर मान लो हॉस्टल एंड मेस में नहीं रहना है, देन ईजिली आप वहाँ पे पीजी भी मिल जाते हैं जिसको आप वहाँ पे रेंट पे ले सकते हो। इन सब के अलावा आपको iem kolkata में जिम की फैसिलिटी मिल जाती है, बॉयज़ के लिए अलग है, गर्ल्स के लिए अलग। इसके अलावा स्पोर्ट्स के भी काफ़ी सारे इवेंट्स यहाँ पे इन कॉलेज में कराए जाते हैं एंड काफ़ी सारे आपको स्पोर्ट्स की फैसिलिटी यहाँ पे दी जाती है, जैसे कि football, cricket, basketball, volleyball, badminton, table tennis. इसके अलावा बहुत सारे इंडोर गेम्स जैसे कि चेस, कैरम एटसेट्रा, ये सारे ही आपको स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ इस कॉलेज में देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। इसके अलावा इस कॉलेज में बहुत सारे इवेंट्स भी करवाए जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया स्पोर्ट्स के इवेंट्स रहते हैं, इनके कुछ कल्चरल फेस्ट रहते हैं, ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे इवेंट्स यहाँ पे होते रहते हैं वो कि आपको इस कॉलेज में देखने को मिल जाएंगे। आई होप करता हूँ आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.